पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ फोबिया इसके बारे में बताने वाला हूँ फोबिया, that means डर यहाँ पर आप लोग यह वर्ट्स देख सकते हैं सब में लास्ट में क्या है हुआ है फोबिया फोबिया एक root word है और जिसका मतलब क्या होता है डर, मतलब fear तो यहाँ पर मैंने कुछ fear जो की बहुत ही common है उनके बारे में आपको, यहाँ पर मैंने लिखे हुए है प्लीज आपसे request है, not them, इनको not कर ले उस register और pen के साथ, जो भी आप अभी लेकर बैठे हुए हैं और अगर नहीं बैठे हुए हैं प्लीज, टेक इट चलिए, सबसे पहला जो वर्ड है, that is what? ओफिडियोफोबिया, देखिए ओफिडियोफोबिया यह किस चीज का डर होता है? यह होता है fear from snakes यह होता है सापों का डर जिस परसन को डर होता है सापों से he gets scared of you know snakes तो उसको जो डर है वो क्या है? ओफिडियोफोबिया प्लीज, इसको ध्यान से लिखे और याद भी करें next, क्लास्ट्रोफोबिया क्लास्ट्रोफोबिया डर होता है बंद स्थानों का closed places का, suppose कोई person elevator में जाने से डर लगता है उसको because it is so closed, it is basically closed space तो ऐसा जो डर जो की बंद स्थानों से लगता है ठीक है? closed spaces से लगता है तो उस डर को हम बोलते है क्लास्ट्रोफोबिया यानि कि that means what? fear from closed space ठीक है? next agoraphobia guys agoraphobia इसी का उल्टा है ये closed है तो ये open agoraphobia खुले स्थानों से डर right? fear from open places जो बड़ा सा स्थान है खुला हुआ है पिल्कुल तो उसको डर लगता है तो ऐसे fear को हम क्या कहेंगे? agoraphobia fear from open places ठीक है? next sinophobia sinophobia होता है कुतों का डर बहुत सारे लोगों को कुतों से बड़ा डर लगता है they have you know fear from dogs वो जैसे कुता बैठा हुआ है और उसके सामने से निकल के जा रहे है तो they are very much scared उनको बड़ा डर लगता है की पता नहीं कब हम पे यह it will attack you know us so ऐसे डरकों क्या बोलता है sinophobia यानि की fear from dogs next allurophobia बिल्लियों से डर जिस परसन को बिल्लियों से डर लगता है तो उसको क्या है allurophobia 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 fear from cats next aquaphobia aqua or hydro दोनों ही water के लिए use होते हैं aqua hydro चाहे तो आप इसको hydrophobia कहें या इसको आप aquaphobia कहें that means what fear from water पानी से डर that is aquaphobia pyrophobia pyro use किया जाता है fire के लिए इसके लिए आप arzonophobia भी कहें सकते हैं arson या फिर जो आग होती है उसके लिए pyrophobia यानि कि fear from fire डर आग का डर that is pyrophobia next astrophobia astrophobia होता है lightning जो बिजली कड़कती है चमकती है in fact I should say so right it's lightning lightning होती है बिजली चमकती है तो उसका डर उसके डर को हम बोलते है astrophobia और बहुत सारे लोग होते है जिनको यह डर होता है so they have what astrophobia next nightophobia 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 होता है dark places का डर या night का डर अंधेरे से हमें डर लगता है तो हमें nightophobia है और हमें इसे बहुत लोग nightophobia की शिकार होते है most of us right so nightophobia is what fear of night या फिर darkness ठीक है guys that is called what nightophobia next acrophobia acrophobia उंचाई से डर height जिन लोगों को उंचाई से डर लगता है उनमें कौन सा phobia होता है they have acrophobia so mind here friends मैंने आप लोगों को ये phobias बताए है सबसे पहले अफिडियो फोबिया snakes के लिए क्लास्ट्रो फोबिया closed space के लिए agoraphobia open places के लिए sinophobia dogs के लिए alluro phobia cats के लिए aquaphobia water के लिए pyrophobia fire के लिए astrophobia lightning के लिए nightrophobia darkness के लिए और agoraphobia height के लिए ठीक है please इनको आप याद करें अभी मैं आपको 10 और बताने वाला हूँ चलते हैं next 10 की और next 10 आपको मैं बताने वाला हूँ वो यहां पे लिखे हुए है सबसे पहले क्या है androphobia guys andro यह आता है male के लिए man के लिए right so fear fear from men आदमियों का डर that is androphobia right andro को ज्यान लगना that is a root word for men मैं आप लोगों को मैंने क्लास दीती root words पे वैसे I'll be coming soon with root words so वहां पर आपको यह काफी मदद करेगा next bathophobia देखे bathophobia नहाने से डर नहीं है यह डर है गहराई का depth का right उन्हें लगता है that they will get into it if they see that depth वो depth देखते हैं तो उनको लगता है जिनको यह डर होता है that they will get into it so that is bathophobia यानि की fear from depth गहराई का डर या गहराई से डर next bibliophobia that is fear from books बहुत सारे students को विध्यारतियों को यह डर होता है bibliophobia उनको किताब उसे डर लगता है they don't want to study at all right so that fear is what bibliophobia next gerascophobia यह जो डर है यह होता है बुढ़ा पे का डर मतलब वो बुढ़े होते जा रहे हैं उनको लग रहा है कि now nobody is going to like us right our charm will fade away and we are going to get old now so उस डर को हम बोलते हैं gerascophobia यानि कि fear from getting getting old बुढ़े होने का डर और यह common डर है पाया जाता है next gynephobia आपने सुनाई होगा gynecologist आपने सुनाई होगा misogynist वो क्या होता है women यह जो वरड है gyne, यह women के लिए यूज होता है तो fear from women जिनको औरतों से डर लगता है तो उस डर को जो उने डर है उसे हम क्या बोलेंगे उसे हम बोलेंगे gynephobia लिख लिए प्लीज आप next mastigophobia इसे याद भी कर सकते हैं वैसे this is called mastigophobia so mastigophobia होता पनिशमेंट का डर there are people or there is someone who has done something wrong and now he knows that he will be punished so he is scared of it उसको पनिशमेंट का डर लगता है डर है उसे वैसे ये तो सभी को होता है punishment का डर बच्पन में तो कुछ जादा ही होता था schools वगरा में mastigophobia means fear from punishment fear of punishment यहाँ पर हम ओफ कर ठीक है fear of punishment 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 का डर next muri phobia यह होता है आपका rats के लिए right चूहों से डर चूहों से भी डर लगता है so that is muri phobia next that is phalacrophobia so what is phalacrophobia this is very very simple जिल लोगों को डर लगता है कि हम गंजे हो जाएंगे you know their hair are falling so they feel that soon they are going to get bald and they have a fear of it कि भाई हम नहीं होना चाते means गंजे bald नहीं होना चाते but they have a fear of it so that is what phalacrophobia यानि कि fear of getting bald bald मतला ganja next scolico sorry scolionophobia scolionophobia होता है school का डर school का डर right जिनको स्कूलों से डर लगता है school जाने से डर लगता है so that is scolionophobia fear of or from schools right and next and last but never the least hypsophobia hypsophobia ये आपका height का ही डर होता है अभी मैंने आपको पिछली slide में बताया था height का एक word और so that is hypsophobia so मैंने आप लोगों को ये दस words और बताए phobia पर डर पर endrophobia men bathophobia depth bibliophobia books gyroscophobia getting old gyneophobia that is women mastigophobia that is punishment muriphobia that is rats feliprophobia that is getting bald scolionophobia that is schools or hypsophobia that is height my dear friends मैंने आप लोगों को ये 10 fear के बारे में बताया है and I am sure आप लोगोंने ये ध्यान से वीडियो देखी है or if there is anything you haven't got it I request you please replay the video and get to know the word देखिए ये 20 है अगर आप लोगोंने ये दो बार देख ली तो कम से कम दस आपको अच्छे से याद हो जाएंगे और प्लीज जो भी चीज आप आज याद करते हैं पढ़ते हैं you add to your knowledge कभी ना कभी in your life it is going to help you a lot so I request you please my friends आप इसको ध्यान से पढ़े याद करें and share with your friends also क्योंकि जब इनको आप अपने friends को बताएंगे so आपको ये खुद याद हो जाएंगे चलिए thanks a lot my dear friends to give me you gave me this precious time like I always thank you for the same I hope you like this session and now allow me to go Jai Hind